हेलो बच्चों, Class 6 सब्जेक्ट एसएस कर रहे हैं हम ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका। कल भी हमने पढ़ा है कि लोगों का गाँव में जीवन कैसा होता है। उन्हें बहुत मेहनत करनी पड़ती है और उसके बदले उन्हें थोड़ा ही पैसा मिलता है। बड़ी मुश्किल कठिनाई उन्हें होती है। कर्जा भी लेते हैं तो बहुत मुश्किल उन्हें होती है। हमने शेखर के विषय में पढ़ा, तुलसी के विषय में पढ़ा। उन्होंने रांगलिंगम रांगलिंगम से कर्जा लिया। अब रांगलिंगम और करुथम्मा के विषय में हम पढ़ेंगे। कहते हैं रामलिंगम के पास ज़मीन के अलावा एक चावल की मिल भी थी, एक बीज और कीटनाशक की दुकान भी थी, यानी कि बहुत पैसा था उसके पास, बहुत साधन भी थे कमाई के। तो उसने थोड़ा सा कर्जा भी लिया था बैंक से। तो इस प्रकार कलपट्टू और आसपास के गाँवों के लोग से ही वे धान खरीदते हैं। मिल का चावल आसपास के शहरों और व्यापारियों को बेचा जाता है, जिससे उसकी अच्छी कमाई हो जाती है। तो यह जो है पिक्चर में दिखाई भी जा रही है कि इस प्रकार से 20 एकड़ ज़मीन के हिस्से में रोपी गई धान की फ़सल थी। भारत की खेती हर मजदूर और किसान, जो तुलसी की तरह कई खेतीहर मजदूर शेखर की भांति छोटे किसान कलपट्टू गाँव में हैं। रामलिंगम जैसे बड़े किसान भी हैं। तो इस प्रकार जो है ग्रामीण परिवारों में से लगभग दो परिवार <coughs> खेतीहर मजदूरों के हैं। अपनी कमाई के लिए दूसरों खेतों पर निर्भर रहते हैं। शेखर छोटा किसान है। वो अपनी आवश्यकता के हिसाब से खेत बहुत छोटे बड़े होते हैं, छोटे होते हैं। अस्सी प्रतिशत भारत के किसानों की यही हालत है। भारत में केवल बीस प्रतिशत किसान ही रामलिंगम जैसे हैं जो बड़े किसानों में आते हैं। ऐसे किसान गाँव के अधिकतर ज़मीन पर खेती करते हैं। जैसे कि ये कह रहे हैं भारत में हर एक तरह के लोग हैं कि अमीर भी है और गरीब भी है। तो ज़्यादातर लोग गरीब हैं, यानी कि सौ में से अस्सी लोग जो हैं ऐसे हैं जिन जो गरीब हैं और जिनके पास ज़मीन थोड़ी है, और बीस परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके पास ज़्यादा पैसा है और ज़्यादा ज़मीन है। तो उनका यही कार्य है कि वो दूसरों को परेशान करते हैं, गरीब लोगों को उनसे उनका फ़ायदा उठाते हैं। तो यही सब है। तो इनके भी बहुत सारे कार्य होते हैं। और समुद्र तट पर हम देखते हैं कि गाँव में मछली पकड़ने में लगे हुए हैं कुछ, जैसे अरुणा है, पारिवालन के जीवन के विषय में हमने पढ़ेंगे आज हम। अरुणा और पारिवेलन जो है वो क्या करते हैं, मछली पकड़कर अपना गुजारा करते हैं, ठीक है। तो इन लोगों के घर समुद्र के पास होते हैं, जैसे चारों ओर जाल, कैटा कैटामरन, ये सब पंक्तियाँ दिखाई देती हैं। मजदूर जो है तो यहाँ पर जो है वो मछलियाँ पकड़ते हैं और पकड़ कर लौट आते हैं, खरीदने और बेच, बेचने का कार्य वो करते हैं। तो वो कहते हैं कि जो कहती है, अब वो जो अरुणा है वो बता रही है कि मछलियों में से कुछ मछलियाँ परिवार के लिए अलग उठा कर रख दी, बाकी मैं नीलाम कर दिया, कर देती हूँ। तो चार भागों में बट जाता है वो पैसा। तीन हिस्से, एक हिस्से जो तीन हिस्से हैं तीन लोगों में बट जाते हैं जो मछली पकड़ने जाते हैं। बाकी का एक हिस्सा जो नाव और जाल वगैरह होते हैं तो उनके जो है उनको मिल जाते हैं जिनसे वो लेते हैं। बैंक से उधार लेकर एक इंजन खरीदा उन्होंने, जो कैटार, कैटामरन में लगा हुआ था। दूर दूर तक जाते हैं और अधिक मछलियाँ मिल जाती हैं। और जो नीलाम होती हैं मछलियाँ, वो टोकरे भरने के लिए जो काफ़ी सारी औरतें हैं, वो गाँव में बेचने के लिए जाती हैं। कुछ व्यापारी हैं जो शहर की दुकान और मछलियाँ खरीदते हैं। तो वो जो है, अरुणा दोपहर बारह बजे तक यह काम निपटाती है। फिर जो है जाल भी सुलझाया जाता है, काम भी करते हैं, और भी काम बहुत होते हैं। इस प्रकार से वो लोग अपना गुजारा करते हैं और काम करते हैं। तो ग्रामीण क्षेत्र में तकरीबन यही जो है साधन होते हैं ग्रा, आजीविका के। तो ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका के साधन कुछ अलग होते हैं। खेती बाड़ी का काम होता है, खेती में कई तरह खेत तैयार करना, रोपना, बुवाई, इस प्रकार के कार्य होते हैं। ऋतुओं के आधार पर ये कार्य होते हैं। लोग अपना जीवन बड़ी मुश्किल से बिताते हैं। वहाँ पर कुछ के किसानों की अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कुछ लोग जैसे बाजार में बेचने के लिए फसल उगाते हैं, कुछ अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उगाते हैं। कुछ किसान अपनी फसल उन व्यापारियों को बेचनी पड़ती है जिनसे वो पैसा उधार लेते हैं। इस प्रकार से वो कार्य करते हैं और उनकी आजीविका चलती है। धन्यवाद बच्चों, आपको ये चैप्टर अच्छे से रीड करना है। कल हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे।